गुड़ मॉर्निंग आईरोन जीर फर्स्ट एर पेपर आपका प्रडालों जो जो जब्रावधी मैं आपको पढ़ा लीती उनिट थर्ड उनिट थर्ड में जबकर पॉइंट है टॉपिक है अपक्षे अपक्षे जो श्वब्द है इसको अपक्षे क्यों कहते है या अपक्षे किसके अंतरगर आता है हम अनाजादन या अनावरत्य करण की जो हमारी प्रक्रिया होती है उसके अंतरगति हमारा अभक्षे में आता है. अगया जादनिया अधावृटि करण हम यह किसकते हैं, चटान रहली होती हैं, स्टवर्टिया हमारी तिनी पीद होती हैं, उनमें दिरे दिरे क्या होता है? परिवर्टन के साथ हर्म में हो रहा है. इसतला करते में परिवर्दन होता है तो परिवर्दन किस आधार पर हो रहा है बैदान का बढ़ा होना छोटा होना नदी का हम ये के सकते भाग को बढ़ा होना छोटा होना किस आधार पर हो रहा है अपक्षे के करण हो रहा है अपक्षे किस आधार पर होते हैं ताप के करण वायूतब के करण जल की किसी स्थान पे लगातर गिर्धने के कौरण गैस के कारण, फिर हम यह कह सकते हैं जीवचंतु बनस्पती के कारण, कई परकार से अनाचादन और अनावरत्ती करण होता है, अनाचादन ये अनावरत्ती करण जब होता है, तो उसका आधार होता है कि जो भी हम यह कह सकते हैं इतलाक रहती है, वो अपने हुप में चेंजि लेकर आते हैं उसमें परिवर्दन होता है और परिवर्दन किस आधार पर हो रहा है हम ये कह सकते हैं कि परिवर्दन वायुदाप के आधार पर होता है सीधे सीफाते हम एक अगर डेफिगेशन लिए सकते हैं वहे किल्या जिसके द्वारा भूपटल की निमनशत शेलों का आवरण आवरण उतरता है उससे आना ब्रतिकरण या आना चादन कहते है कहते हैं आना ब्रतिकरण आना ब्रतिकरण या आना चादन के के निमन लूप है अपक्षे अपरदन व्रत शरन व्रत शरन व्रत शरन सामभिक इस्तानांत्रण सब एक उशेल्द हैं है कि चेंज जाना परिवारतर लाना हना नदी का जो अरिया होता है नदी मेंसे बालू मिढ्टी निकलती जाती है नदी चोड़ी होती जाती है क्योंकि क्या हो रहा है उसका शेत्र विस्त्रित होता जा रहा है जल जोई का बीच-बीच में अगर लगाता नहीं बैती है बैतुई नदी नहीं है उसके पानी वर्ष पर नहीं रहता है तो जब पानी आता है तो कुछ खटों में उसका पानी क्या हो जाता है खटा हो जाता ह अगर तो नदी का एरिया क्या होता जा रहा है विफ्त्रित होता जा Remember अगर वही नदी वर्षवर चल रही है लगातर वह उस यह जो जके पे चल रही है तो इतना ज्यादा कटाव नहीं आएगा कटाव आईगा, उसके बीच में जो चटाने आरी ओएगी, उसमें कटाव आईगा, वो छोटी हो जाएगी. पानी के कारण, पानी जब उसमें लगता रहेगढ, तो जब पानी लग रहा हैं तो तीजे दीजिए उस च़टान में क्या र consciousness erstmal दरार आरार आरी है तो उससे उसके छोटे छोटे चिलके जिलके चुपड़े भी अगर नी कर रहे हैं तो उसको फत्तर गादता है उसको ही अपक्छे कहते हैं किससे भी इस्तिलाकृति का टूटना फूटना गिसना अपक्छे कहते हैं उचे पहाड से यह हम यह कह सकते हैं बहुत सारे फत्तर हम रखते हैं और हम सीधा उसके उपर पानी डालेंगे लगातार एक ही धार में जब पानी उन फत्तरों के उपर गिर रहाएगा लगातार पानी के फोर्स से बहुत तेज इसपिट से अगर पानी गिर रहा हो लगातार गिरता जा रहा है तो फत्तर क्या होंगे अपनी जटेशोड़ेंगे mm रहा है उपनाःस्टान नीचे जीरने शोदज रहेंगे अगर खत्तर हिल या एक चटान भी हिलती है तो दूसरी चटान के उपर उसका दवाब बढ़ जाता है उस पानी के कोर्स का तो उसको क्या कहते हैं अबक्षी अब्रदान या अब्रतशरण या सामुवी किस्तानांतर कहते हैं तो अपक्षे के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि क्या हो रहा है उस्तला करत्यों में परिवर्दन चेंजिस आ रहे हैं चेंजिस किसके आधार पर आ रहे हैं दावाब के कारण आ सकते हैं कैसे परिवर्दन के कारण आ सकते हैं यह हम यह कह सकते हैं, जीट जन्तों के दोरा आ सकते हैं, अब हम पेड़ देखते हैं, जीट जन्तों के दोरा हम पताते हैं, पेड़ की जड़े होती हैं, हम भर के आगे जब हम घर बनाते हैं स्वेट का, हम उसके आगे बहुत बड़े नीम का, आम का, यापरदत का, बड़े पहलेगी तो क्या करेगी जड़ जब उसकी जमीन में दीरे दीरे बढ़ती जा रही है क्या कर रही है जड़ क्या कर रही है प्रत्वी को या उस भाग में दरार पैदा कर रही है दरार पैदा होती जाएगी तो जब दरार रही है जड़ आगे बढ़ रही है तो अपनी जगे अगर जड़े आ जाती है तो हमारा नीव हमारे मकान की खराब कर देगी तो अगर उखड़ता है तो हमारा फर्ष या मकान उसका बहुत सकता है तुर्पान के साथ मकार पेड गिर जाता है तो वो चीज भी क्या हो सकती है निकल सकती है वहाँ वो इस तती अपक्षे लेकर आती है तो इसी कोई ही आपक्षे कहते हैं अपक्षे के अगर हम definition लिखेंगे अपक्षे की परिभाशा यहां एक इस्थेतिक प्रत्रिया है इस्थेतिक प्रत्रिया है जिसमें जिसमें शैलें अपने ही अपने की इस्थान पर बिगठन पर वी योजन द्वारा फूतती है उससे अपक्षे कहते है अपनी प्रत्रिया पर अपने की ऐस को इस चत्ताने हैं अपनी इस्थान पर व्तथन पर पानी के कारण, दरार के कारण उसमें दरार आ गई है या लगाता नहीं कैसे कि दाव पढहने से उसमें दरारा गई तो वो अपने इस्तान पहाएं, उसमें वीकटित हो रही है क्या कहा दार, शेय् maioria कॉस्थण वेकशा नहीं धूर में आपक्षे कहा जाता एक。 अपक्षे के परकार, अपक्षे के तीन परकार होते हैं, मौतिक अपक्षे, रासाइनिक अपक्षे और जैरिक अपक्षे इसमें लिखेंगे अपक्षे के अपक्षे के परकार, अपक्षे के तीन परकार होते हैं परकार बहुतिक अपक्षे, फिर हम लिखेंगे रासाइनिक अपक्षे, और लास्ट में हम लिखेंगे जैविक, अपक्षे, बहुतिक अपक्षे, बहुतिक अपक्षे की कारण से होते हैं, क्या है जयविक, बहुतिक कायँ मतलब क्या है, कि जो हम यह के सकते हैं वायू मंदर के आधार पर या हम यह सकते हैं बहुत ही क्याओं के आधार पर होते हैं उसमें मांगें कोई रोल नहीं होता है वर्शा के कारण हो रहा है तापो के कारण हो रहा है वायूदाप के कारण हो रहा है के सारे जितने भी अपक्वय हो रहे है ये सारे ही फत्तिक अपक्वयों के अंतरगर आते हैं तो पहला है वर्षा जर्ण इस को डिटेर में आपके नेट्ट वीडियो बढ़ाऊंगी आपको अपक्वय वटार। वह किस कारण कारश हो रहे है वो reason बता रही हूँ ताप के कारण विगठार फिर आएगा selecting selecting अपक्षे selecting अपक्षे तुशारी अपक्षे तुशारी अपक्षे तुशारी अपक्षे के बाद में दाव मोचन इसी में बहुतिक अपक्षे का ये भाग है दाव मोचन अपक्षे दाव मोचन अपक्षे और अप अप स्लंकन अपक्षे ये सारे ही जो परकार हैं वो किसके परकार हैं बहुत एक अपक्षों के परकार है वर्शाजन, तापके करण विकटन, स्लैकिंग, तुशारी, दाव मोचन और अब स्लंकल अब है रासाइनिक अपक्षों के परकार रासाइनिक अपक्षों के परकार जो है कि रासाइनिक अपक्षे में हम लेंगे ऑक्सी करण अपक्षे जो लगों पे जग लगता है वो किसके करण लगता है ऑक्सी करण अपक्षियों के कारण होता है औक्सी करण अपक्षे फिर आएगा कार्बनी करण अपक्षे के बाद में हम लेंगे सिलिका प्रत्थक करण पिर सिलिका प्रत्थक करण के अपक्षे जल योजन के बाद आएगा लास्ट एक गोलन ये होते है सारे ही रासाइनिक अपक्षे ज्यादा से ज्यादा गैस और जल के कारण होते है जितनी भी गैसे हैं वायो मंडेर में वित्यमान उनके कारण और जल के कारण ये अपक्षे, रासायिनी के अपक्षे होते हैं फिर आता है जैविक अपक्षे जैविक अपक्षे जो हम नाम से ही सुवपता पढ़ रहा है कि जीव भी जनत्य वनस्पत्य के आधार पर जो होते हैं इसके तीन परकाल होते हैं वनस्पत्य आधारे वनस्पत्य द्वारा अपक्षे फिर दूसरा है जीव जनत्य द्वारा अपक्षे और तीसरा है मानव द्वारा मानव, द्वारा, अपक्षे यह परकार क्या है? जैवेक अपक्षे के तीन परकार है इनके परकारों को आगे नेक्स वीडियो में डिफाइड करने हैं कि भौतिक अपक्षे के जितनी परकार बता है उसके अंतरगत क्या क्या चीज़े आती है तो आज मैं आपक्षे क्या होता है या अपक्षे किसके अंतरगत आते हैं आपक्षे आते है आना प्रतिकरत या अना चादन के अंतरगत के आधार पर यह परक्रिया होती है अपक्षे अप्रदन व्रत्शर्ण याद हम यह कह सकते हैं इस्तिला क्रतिक इस्तान आत्रण वह सारी ही चीज़े क्या होती है अपक्षे होती है अपक्षे की परक्रिया की ऐसे परक्रिया जिसमें अपने ही इस्तान पर किसे भी शेल का टूटना या भी कुठन होना अपक्षे कहराता है अपक्षे के तीन फ़रकार होते हैं बहुतिक अपक्षे, रासा यीनिक अपक्षे और जैविक अपक्षे आज आपका करेकर ये प्रश्मे है अपक्षे किसे कहते है इसके फरकार कौं से है इस पास्ट कीजिए यह आपका घरे करे प्रेश्ट है घर पे रहिए शुरक्षित रहिए जब भी घर से बार जाए वास लगा के जाए और सोचल दिस्टेंस लिगा पाला पर तेंक यू